हलो फ्रेंड्स वेलकम टू निकमेक टेक जैसा कि आप सभी जानते हम लोग अल्फा वेटिकल सीरीज चेप्टर पढ़ रहे हैं तो हमने अपनी लास्ट वीडियो में ये वाली सीरीज के वारे में डिसकसन किया था जिसमें फर्स्ट हाफ रिवर्स ओडर में लिखा था और से सेकिंड हाफ आपका रिवर्स ओडर में लिखा होगा और फर्स्ट हाफ आपका नॉर्मल ओडर में होगा तो आईए हम लोग सीरीज को स्टार्ट करते हैं तो देखिए दोस्तो अगर मैं बात करूँ आप लोग कुश्चन को दिहां से बढ़िए यहां पर लिखा है इफ द बताना है यानि कि हमार उनको क्या बताना है कि फर्स्ट हाफ को हमने कोई भी छिर्चाड नहीं करी दोस्तों ठीक है और सेकिंड हाफ हमने करतिया रिवर्स ओडर में लिख दिया और आप सब भी जानते हो इतनी वीडियो आपने देख रखे हैं और अगर आपने नहीं इसक्रिप्शन बॉक्स में आपको complete playlist मिल जाएगी इस चेप्टर गी अब वहां जाकर देख सकते हो तो मैंने आपको सीजी सॉल्व करने के simple तरीका बताया था कि अगर position same है आप लोग जानते हो ना यह चीज तो आप लोग जानते ही हो क्या यह इसका left end होता है और यह इसक position same है question के अंदर तो हम लोग क्या करेंगे minus करेंगे अगर तोनों position opposite आती है तो हम लोग क्या करते हैं प्लस करते हैं ठीक है यह हम लोग पढ़ चुके थे और हमने आपको यह भी बताया था दोस्तों कि answer जब भी हम दो देते हैं last end से देते हैं तो इस वाले question को ध्यान से left hand दे रखा है दोनों end कैसे हैं दोस्तों अपोजिट नहीं है same end है दोनों end कैसे हैं دोस्तों हमारे same end दे रखे हैं और जब same end होते तो हम लोग क्या करते हैं minus करते हैं 15 मैंसे अगर हम 10 को मैंस करेंगे तो क्या बचेगा 4 बचेगा और नास्ट वाली पोजिशन से सवाल क्या है लेफ्ट है ना यानिनती य्यांने की सो आफ हैं तो ढुग को लेफ्ट आइन से चौथा है चौथा लेक्टीं कही ना किया घाज़र को यह ना सिंपल बन गया ये तो बहुत जाद़ इजी कुश्ण बन गया नॉर्मल अलफबेटिकल सीरीज का ही कुश्ण बन गया एसे आपको 14-14 बताना है तो यह से 14 लेटर क्या होता है दी आपका correct answer हो गया चाल यह next question को देखिए हैं अब next question को दिखान से समझी दोस्तों क्या लिखा है second half थीक है कौन सी क्वार की सीरीज से कि आप वाली सीरीज है जिसको reverse order में लिखा गया है यानि की जो हमारे alphabetical series होती है उसका first half में हमने कोई भी छेड़ चाड़ी नहीं की वैसे ही लिख दिया as it is second half को हमने reverse order में लिख दिया z से start हुआ n पर खतम कर दिया ठीक है क्योंकि आप जानते हो हमारी normal alphabetical series होती है उसका first half यह होता है और second half हमारा यह होता है तो ऐसे ना लिख कर हमने question में इसको reverse में लिख दिया इसलिए मैं इसको अठा देता हूं तो इस तरीके से हमने लिख लिया reverse order में फिर देखिए आप लोग क्या देखते हो कि वह कौन से end दे रखे हैं हमको एक left end दे रखा है और दूसरा भी left at and दे रखा है दोनों ही पोजॉसिशन कैसी है same position है तो इतनी वीडियो में यहीआपको इंशर्ट से फोई सब्सक्राइब प्लस समझे म्हाइब यहां पर क्या है opposite पोजिशन नहीं है सेम पोजिशन दे रखी हैं क्हूंता है मुझे खुद Two ए Pittsburgh आउत है हो और पार लोग लेफ्ट से देंगे लास्ट वाले पॉजिशन से तो यहां से क्या आपको बताना है फिप्टीन वैसे सिक्स गया नाइन बचेगा नाइन पुजिशन बतानी एसे तो एसे नाइन वा लेटर क्या होता है आई यह आप जानते ही हो ठीक है तो इतने इजी कुशन है दोस् कि हम लोग यह से आंसर देपाएं क्योंकर आपने जो ट्रिक सीखी ती जोटी वाली है ना जोटी वाली द्धान करें जब फिस्ट वीडियो में आपको ट्रिक बताईथी तो यह से बताती मैंने आपको तो वही दोस्तों यह से आप लोग कोशिश क्या करूं चलो अब हम न यहां पर क्या दे रखा है देखो next question में बहुत जिस सेकेंड हाप को reverse order में लिखा गया है ठीक है तो हमारा जो first हाप है alphabetical series का उसमें कोई change नहीं है फर्स्ताप हमारा बलकुल सेम है second हापको हमने क्या कर दिया reverse order में लिख दिया और आप जानते ही हो यह हमारा क्या होता है left hand होता है यह हमारा क्या होता है right hand होता है ठीक है फिर आप लोग चेक करिये के भही क्या दे रखाया आपको एक left position दे रखी है एक right position दे रखी है तो left और right क्या हो गया opposite हो गया और जब opposite होता है तो हम लोग क्या करते है एड करते है तो कर लो add 10 और 5 15 हमको 15 बताना है लेकिन कहां से left position से 15 बताना है ठीक है तो left position से 15 कहीं न कहीं यहां से यहां जाएगा 15 वा लेटर और आप लोग जानते हो क्या जानते हो यहां से यहां तक की दूरी कितनी होती है 13 तो 13 में अगर मैं अगर मैं 13 में दोस्तो 2 ऐड़ कर दूँँँँगा Z से क्या हुआ?' 2 तो 15 मिल जाएगा आपको 13 में 2 ऐड़ करेंगे तो हम है ना तो कहीं न कहीं यह वाले सीडी से पार चलाग्या चैनल दीकत लूग को दिक्कत बता वा जेड से तो आपको पता है जेसे second पूझिशन कैसे किसे निकलते हैं 27 मैं से माइस कर देंगे दो कितना वजा 25 इना 25 वाली पूझिशन क्या होगी आपकी why मैं ज्यर्ट से second पूझिशन क्या होती है वा ये तो ऐसे आप लोग कर सकते हो चलो ऐसे कर सकते हैं अम्झेलों के um सेकिंड आपको हमने रिवर्ट सब्न नोश्र में लिख लिया है फिर देखिए यह लेफ्ट है यह आपका राइट है लेफ्ट आARRाइट क्या है सेम है या फिर अपूजिट नसे पिलस कर लो प्लस 13 को 7 से प्लस करो और 13 और 7 कितना होते है 20 होते हैं 20 और 20 answer कहां से देना आपको left 10 से 20 position बतानी है यानि कि यहां से आपको 20 position बतानी है 20 वाली position आप लोग देखिए कि कही न कहीं यहां से पार कर गया न यह तो यहां से यहां तक की दूरी आप लोग जानते हो कितनी होती है 13 अगर मैं 13 में add कर दूँ 13 में दोस्तो अगर मैं 5 add कर दूँगा तो क्या हो जाएगा 20 हो जाएगा या नहीं हो जाएगा बताओ या भी 30 में मैं 7 add करूँ तब 20 होगा बताओ क्या एड़ करना पड़ेगा मुझे 13 में अगर मैं 7 एड़ करूँगा तब होगा हमारा 20 होगा नहीं होगा 13 में अगर मैं 7 एड़ करूँगा तब हमारा 20 होगा क्योंकि यही तो काम हम लोग यहां कर रहे हैं 13 में 7 एड़ करके तो हमको देखो 20 वाला लेटर निकालना है तो दोस्तों इसको मैं ऐसे मान सकता हूँ ना Z से 7 बताना है हमको तो अगर मैं इसको इस तरीके से लिख लूँ Normal Alphabetical Series अगर मैं लिख लूँ ऐसे Z से हमें कौन से लेटर बताना है 7 लेटर बताना है Z से 7 आप लोग जानते हो आगे से कितना होगा आगे से 20 लेटर हो जाएगा है ना तो आप लोग जानते हो T 20 है ना क्या होता है T तो आंसर क्या होगा T A से 20 लेटर क्या होता है T तो आंसर क्या होगा आपका T चलिए next question को देखिए अब इस question को आप लोग खुद से solve करिए वही है second half हमको देखर रखा है reverse order में तो हमारे जो first half होता है वो यह होता है second half हमको क्या कर रखा reverse order में यह आपकी series बन गई अब यहाँ पर देखिए दोस्तो एक आपको right hand दे रखा है दूसरा भी आपको right hand दे रखा है दोनों ही position कैसी दे रखी है same position दे रखी है और जब same position दे रखी होती है तो हम लोग क्या करते हैं minus कर देते हैं तो कर लो 10 मैंसे 5 को minus करो 10 मैंसे 5 जाएगा तो 5 बचेगा answer हम लोग कहां से देंगे last वाली position से यनि की right से हम को fifth position बतानी है right से fifth position बतानी है तो बताओ फटाफट चैसे करोगे आप लोग बताओ फटाफट पटाफट बताओ के right से fourth position कैसे बताउगे अच्छा एक काम करता हूँ मैं अगर मैं इस series को दोस्तो देखो N से अगर आप राइट से बात करें। न से हमें फिप्ट पोजिश्न बताना है। तो अगर मैं इस सीरीज को दोस्तो ऐसे लिख लूँ आगे वारी तो कमने कुछ छिड़चान नहीं करी। अगर मैं इसको नॉर्बल सीरीज लिख लूँ दोस्तो तो हमको बताना तो N से 5th position है ना N से 5th position ही तो बतानी है तो आप लोग जानते हो यहां से यहां तक कितना होता है 13 तो N से 5th position और आगे बढ़ जाओ यानि कि 13 में 5 और एड़ कर दो 13 में 5 एड़ करोगे तो कितना हो जाएगा दोस्तो फटा फट से बताओ 13 में 5 एड़ करोगे तो आप कितना हो जाएगा एड़ करो 18 लेटर हो जाएगा नहीं हो जाएगा तो A से 18 वाला लेटर बताना है आपको तो A से 18 कितना होता है आपको मैंने एजोर्टी बताया था A, J, O, T, Y है ना तो यह पंदर है आपका O, P, Q है ना O, P, Q, R तो A से 18 वाला लेटर क्या होगा आपका R आपको क्या होगा? और तो इसको आप लोग ऐसे कर सकते हो तो मैं आपको क्या बता रहूं दोस्तू यहाँ पर आप लोग अगर सीख पा रहे हो तो एक ही अप्रोच बता रहा हूं कि भाई आपके question solve करने की एक अप्रोच होनी चाहिए कि हम courses करते हैं हमारा जो answer हम लोग दें वो A से दें क्योंकि जो हमने alphabet के number याद करें हैं वो A से याद करें हैं आई समझ? ऐसलिए करते हैं अच्छा आपका एक और confusion आपको हो रही होगी कि जो हमने first series पढ़ी थी alphabetical series वहाँ पर illogical questions भी हमने पढ़ी थी है ना? illogical questions कैसे? माइनस में 3 आ रहा है इसका letter हमको बताना है या फिर 37 वाला बताना है कुछ illogical cases हमने पढ़ी थी वो इन series में क्यों नहीं है सबर आपने बताई तो याद रखना इन series में जो illogical questions से वो नहीं बनते केवल illogical questions हमारे alphabetical series में ही बनते हैं इसलिए मैंने आपको वहाँ पर वो सिखाया था ठीक है? चलिए अब आप next question का answer दीजे मुझे फटा पर दीजे मैं थोड़ा सा वक्त देता हूँ आपको इसको solve करने के लिए सेम है second half हमको दे रखा है reverse order में मैं आपके लिए लिख देता हूँ तो यह से M normal हमारा दे रखा है second half को हमने बस reverse order में कर दिया यह हमारी series है यह आपका left end होता है यह आपका right end होता है आप लोग जानते हो अब इस question को solve करो right end दे रखा है यह right end दे रखा है position कैसी है same position दे रखी है same position में हम लोग क्या करते है minus करते है 15 में से 5 minus करो है तो कितना आएगा 10 आएगा answer हम लोग कहां से देंगे पीछे से देंगे तो यानिकी पीछे से हमें 10 पोजिशन बतानी है तो PCA से 10 पोजिशन कैसे बताओगे आप लोग, देखो, यहाँ मैंने गड़वड लिख दिया, यहाँ A नहीं आता दोस्तों, यहाँ N आएगा, है ना, 1st पोजिशन सेम, 2nd पोजिशन हमारी क्या है, reverse order में लिखी हुई है, अब हमें N से 10 पोजिशन बतानी है, तो N से 10 पोजिशन क्या होती है, आपकी W, कैसे होती है, क्योंकि आप लोग ऐसे इसको इस तरीके से लेख सकते हो, A से M, मैंने भी आपको बताया था, और यह N से Z, तो आप लोग जानते हैं, यहाँ से यहाँ तक कितना होता है, 13, और अगर मैं इस में 10 एड करूँँगा, 13 में, अगर मैं 10 एड करूँगा, तब हमारी जी पोजिशन बन जाएगी, और 13 में 10 एड करेंगे तो क्या होगा, 23, और 23 क्या होता है, W, आया समझ, तो इस तरीके से हम लोग कोशन करते हैं, चलिए अफट आफट आफट आप आप लोग इस कोशन का आंसर दीजिए, मैं आ हमारा जो second half है, वो reverse order में लिखा है, ठीक है, first half को हमने छेड़ना ही नहीं है, तो आप लोग जानते हो, हमारी alphabetical series का first half तो यह होता है, second half को हमने क्या कर दिया, reverse order में लिख दिया, यानि कि Z से start होगा, और N पर खतम होगा, अब आपको लोग जानते हो, यह हमारा क्या है, left end यह हमारा right end है, यहाँ पर क्या बुद्ध रखा है, एक तो आपको right position दे रखी है, एक आपको left position दे रखी है, दोनों ही position कैसी है, opposite है, और जब opposite होती है, तो हम लोग क्या करते है, addition करते है, तो कर लो, 11 को 5 से add करोगे, तो कितना आएगा, 16, और 16 जो position आपको बतानी है, वो तो बता दो, यहाँ से 16 कैसा होगा, बताओ बटा फट से, एक काम करो ना, इसको solve करने के दो method है, एक method तो आपको पता है, कि यहाँ से हमको अगर 16 वाला letter लिकालना है, तो आप लोग जानते हो, पूरी series जो होती है, वो 26 letter होते है, तो अगर मुझे right end से निकालना होगा, त तो 27 में से minus कर तूँगा मैं के बल 16 को, 27 में से अगर 16 को minus करूँगा तो मैं, तो कितना बचेगा आपका, जल्दी से बताओ, 11 वाला letter बचेगा, यानि कि आगे से 11 letter बचेगा, ठीक है, तो आगे से 11 letter क्या होता है, के, तो एक तो इस तरीके से आप लोग solve कर सकते हो, पीछ देखो, अगर मैं सीरीज को दोस्तो ऐसे लिख लूँ, किस तरीके से ऐसे लिख लूँ, ये नॉर्मल लिखे हो ये ना, कि A से M और Z से N, आप लोग जानते हो, आपको यहां से ये बताना है, ये आपको 16 वाला letter बताना है, तो आप लोग एक बात जानते हो, यहां तक कितन होती है, 13, और 13 में आपको add क्या करना पड़ेगा, 13 में अगर आप 3 और add करोगे, कितना, 3 और add कर दोगे, तो आपको क्या हो जाएगा, 16 हो जाएगा, हो जाएगा ना, तो यहां से basically आपको third position बतानी है, तो third position कैसे आएगी दोस्तो, बताओ फटापट से, यहां से third position निका लोगे, तो आपको पता है, यह हमारा क्या होता है, 13, एना, एक जादा बढ़ा कर उसमें से position निकाल दो third position, यानि कि 14 में से अगर 3 को माइस कर दोगे, तो आपको क्या बचेगा, 11, 11 answer क्या होता है, के, आया समझ, आगे से 11 कितना होगा, के, तो कैसे भी आप लोग कर सकते हो अब मैं आपको यह question देता हूँ, यह question फटा फट से आप लोग solve करिए, यहाँ पर भी देखो, बुल को same to same दे रखा है, क्या, second half दे रखा है आपको reverse order में, ठीक है, फिर देखिए आपको second half reverse order में, यानि कि A से start होगा, और आपका M पर ये है, और Z से start होगा, N पर ये है, देखर देते हैं, तो करदो add 15 और 8, 15 और 8 यानि कि 23, आंसर कहां से दोगे, पीछे से, तो पीछे से 23 लेटर निकालना है आपको, तो निकाल लो यहाँ से 23 वाला लेटर, पीछे से 23 तो यानि कि आगे से कितना हो गया, 27 minus 23, 4 लेटर, तो आगे से 4 लेटर आपको बताना है, तो यह से 4 लेटर क्या होता है, D, यह आपका अंसर हो गया, तो दोस्तो इस तरीके से हमारी जो सीरीज थी, यह वाली है ना, यह वाली जो सीरीज थी हमारी जिसमें 2 हाफ reverse order में लिखा था, वो complete हो गई, तो आपको वीडियो कैसी लगी, आप मुझे नीचे comment बताएं, अग आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ सेर जरू करना, मिलते हैं नेक्स वीडियो में, तब तक के लिए बाई, थेंक यू